Hey friends, it's Deepak and you watching LLB Junction. दोस्तों मेरे चैनल LLB JUNCTION का फिर से बहुत बहुत स्वागत है और आज हम जिस टॉपिक के बारे में बात करने के लिए जा रहे हैं वो है ठेकेदारी से रिलेटेड। ठेकेदार यानी contractor. contractor का जो वर्क होता है दोस्तों, वो खास करके आप आम दिनों में देखते होंगे कि रोड का मरम्मत कराना, नया रोड को बनवाना, नाला बनवाना, नया नाले के मरम्मत कराना, स्कूल बिल्डिंग्स बनवाना, ये किसी भी प्रकार के एक गवर्नमेंट जो स्कीम्स होते हैं उसके काम को करना, गवर्नमेंट स्कीम्स के अंदर अंतर्गत जो भी प्लान्स आते हैं उसको contractor को दे दिया जाता है और contractor जो है उससे गवर्नमेंट के हिसाब से उसको तैयार करके गवर्नमेंट को सौंप देती है। पर एज ए contractor आपको अगर काम करना है तो आपको ये वर्क ऐसे ही नहीं मिल सकता है, आपको इसके लिए बहुत सारी चीज़ों को पूरी करनी पड़ेगी और गवर्नमेंट अगर आपको देखेगी कि आप उस कॉन्ट्रैक्ट लेने के लायक हैं तभी आपको वो कॉन्ट्रैक्ट देगी, अन्यथा वो फिर आपको कॉन्ट्रैक्ट बिल्कुल भी नहीं देगी। तो दोस्तों आज इस video के माध्यम से हम लोग यही जानने की कोशिश करेंगे कि contractor बनने के लिए आपको क्या-क्या चीज़ों को फुलफिल करना पड़ता है। पर दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि मेरे चैनल LLB JUNCTION को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें ताकि आपके होम स्क्रीन पे नोटिफिकेशन के द्वारा या फिर ब्राउज फीचर के द्वारा मेरी वीडियोस आपको नित्य प्रतिदिन मिलती रहे और आप थोड़ी इंफॉर्मेटिव वीडियोस को देख सको। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं कि thekedar banne का जो प्रोसेस है वो क्या है और कैसे हम इस प्रोसेस को पूरा कर सकते हैं। तो दोस्तों हमारा जो टैगलाइन है thekedar kaise bane. दोस्तों जो व्यक्ति किसी भी प्रकार के, मैंने ऑलरेडी आपको पहले ही बता दिया कि जो भी व्यक्ति किसी प्रकार के, अ, बिल्डिंग्स, रोड्स, नाले या फिर कोई स्कूल बिल्डिंग्स या किसी प्रकार की बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन वर्क या पुल हो गया या फिर किसी प्रकार के बड़े-बड़े जो कॉन्ट्रैक्ट होते हैं उस प्रकार के जो, अ, कॉन्ट्रैक्ट बेसिस वर्क होते हैं उसको लेता है वही contractor कहा जाता है। किसी भी व्यक्ति को कहीं का भी ठेका देने से पहले उसके बारे में अच्छे से छानबीन की जाती है और उसके कई जरूरी डॉक्यूमेंट को भी जांचा परखा जाता है और सिक्योरिटी के तौर में कुछ पैसे भी contractor, जो contractor का license लेना चाहता है उसको जमा करना पड़ता है। इन प्रक्रियाओं को पूरी कर देने के बाद व्यक्ति को ठेकेदार बनाया जाता है। इसके बाद जिस किसी को भी ठेका की जिम्मेदारी सौंपी जाती है उसी व्यक्ति के को कॉन्ट्रैक्ट संबंधित सभी जिम्मेदारियां बखूबी निभानी होती है। यानी अगर आपने किसी प्रकार यानी अगर आपने किसी प्रकार की गलती नहीं करनी है, जो भी कॉन्ट्रैक्ट आपको दिया गया है उसका काम आपको सही ढंग से आपको करके देना पड़ेगा। उसमें कोताही बरतेंगे तो आपके कॉन्ट्रैक्ट के license को रद्द भी किया जा सकता है। इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखिएगा। अगर आप ठेकेदार बनना चाहते हैं तो अगर ये जानना चाहते हैं कि इसमें कितनी कमाई है, thekedari licence kaise milta hai, तो यहाँ आप ठेकेदार बनने के लिए रेडी हो जाएं और बस ये जानिए कि इसमें आपको कितनी कमाई है, लाइसेंस का क्या प्रोसेस है। आगे बढ़ते हैं और इस चीज़ को भी हम लोग जानने की कोशिश करते हैं। दोस्तों अगर आपको ठेकेदार बनना है तो सबसे पहले आपकी जो सबसे पहला रिक्वायरमेंट आपको शिक्षित होना पड़ेगा। यानी आप अगर शिक्षित व्यक्ति हैं तभी आपको ये जिम्मेदारी सौंपी जाएगी, क्योंकि बहुत सारे ऐसी चीज़ें, डॉक्यूमेंट्री चीज़ें हैं, बहुत सारे ऐसे चीज़ें जो आपको समझना पड़ेगा जो बिना शिक्षा के पूरी नहीं की जा सकती है। और साथ ही साथ आपके खिलाफ किसी भी प्रकार की कोई भी कानूनी कार्रवाई यानी किसी भी क्रिमिनल ऑफेंस में आप पहले ना फंसे हो, इस चीज़ का भी ध्यान रखा जाता है। यानी आप अगर क्रिमिनल ऑफेंस में ऑलरेडी फंसे हो, यानी आपके खिलाफ कोई भी क्रिमिनल कार्रवाई यानी कोई भी आपराधिक कार्य आपने पहले किया हो या फिर आपराधिक कार्य में आप संलिप्त हो या आपके ऊपर किसी प्रकार का आपराधिक मुकदमा दर्ज है, तो आपको ये thekedari licence बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। ठेकेदार बनने से पहले व्यक्ति को ठेकेदारी संबंधित सभी प्रकार की जानकारी होनी चाहिए कि वह ठेकेदार बनकर कैसे किसी क्षेत्र में अपना काम कर सकता है, कैसे उसके लिए सही फैसले ले सकता है। जिस व्यक्ति को इस प्रकार की सारी जानकारी प्राप्त होती है वह व्यक्ति एक ठेकेदार बन सकता है और ठेकेदार के सारे कार्य अच्छे से करा सकता है, क्योंकि ठेकेदार द्वारा कराए गए कामों को इंजीनियर या किसी अधिकारी चेक करने के लिए आता है। इसलिए एक ठेकेदार को अपने काम को दिए हुए समय के भीतर पूरी जिम्मेदारी के साथ करना पड़ता है। अगर आप उस चीज़ को पूरी जिम्मेदारी के साथ निभाएंगे तो ही आप आगे प्रोग्रेस कर पाएंगे। और अगर आपका काम सही ढंग से मिला, अगर आपकी जांच में आपके काम को सही तरीके से पाया गया, तो भविष्य में आपके ठेकेदार बनने मतलब और आगे बढ़ने का जो रास्ता है बिल्कुल साफ हो जाता है और आपका जो ग्रेड है दिन प्रतिदिन ऊपर होते जाता है और आपको छोटे ठेकेदारी कॉन्ट्रैक्ट से लेकर बड़े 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 कॉन्ट्रैक्ट तक आपको धीरे धीरे मिलने लगता है। दोस्तों अभी हम बात करते हैं सैलरी के बारे में। दोस्तों अब यहाँ सैलरी के लिए दो प्रकार की मिथ्स है। सबसे पहले आप इस चीज़ को जाने, जानना चाहेंगे, कॉन्ट्रैक्ट दो प्रकार का होता है। यहाँ एक सैलरी बेस्ड होता है, एक होता है कि आपने काम करके दिया, आप अपने आप आपने पैसा लगाया, थोड़ा पैसा लगाया, आप काम किए, इसके बाद गवर्नमेंट आपको कॉन्ट्रैक्ट, जितना भी कॉन्ट्रैक्ट मनी है आपको धीरे धीरे करके वो अलॉट करेगी। फर्स्ट फेज में, सेकंड फेज में, थर्ड फेज में वो अलॉट करती है और आप कॉन्ट्रैक्ट के रूप में काम कर सकते हैं। यहाँ फिर सैलरी की बात नहीं आती है। दूसरा कॉन्ट्रैक्ट इस प्रकार क्या होता है कि आपको गवर्नमेंट सारी फैसिलिटीज उपलब्ध करा रही है, यानी कॉन्ट्रैक्ट से रिलेटेड जो भी फैसिलिटीज है, मतलब कॉन्ट्रैक्ट जो भी आपको कॉन्ट्रैक्ट मिला है, चाहे वो बिल्डिंग का हो, रोड का हो, सारी फैसिलिटीज आपको उपलब्ध करा दे रही है। सिर्फ आपको खड़ा होकर वहां पे काम कराना है, वहां आप सैलरी बेस्ड हो जाते हैं। लेकिन प्रीपेड यानी अगर अलॉटेड मनी को आप ले सकते हैं तो वहां आपकी कमाई नहीं होती है। contractor जो होता है वहां अपनी कमाई मार्जिन रख के ही कॉन्ट्रैक्ट के काम को आगे बढ़ता है। यहां आप अच्छी खासी भी रकम कमा सकते हैं अपने तरीके से।
दूसरा फेज है, यहाँ आपको सैलरी बेस्ड बांध दिया जाएगा। सैलरी बेस्ड में आप बीस हजार से लेकर तीस हजार, तीस हजार से चालीस हजार, आपके काम पर निर्भर करता है कि आपने किस प्रकार का कॉन्ट्रैक्ट लिया है, उस प्रकार से आपकी सैलरी निर्धारित कर दी जाती है। और जैसे जैसे आप बढ़िया काम करके गवर्नमेंट के सामने लेके जाएंगे, उस प्रकार से आपकी सैलरी और भी धीरे धीरे इंक्रीज कर दी कर दी जाएगी। दोस्तों अब हम जान लेते हैं कि ठेकेदार बनने के लिए सबसे आवश्यक गुण क्या हैं, यानी अगर आप ठेकेदार बनना चाहते हैं तो आपको किस प्रकार में एक्सपोर्ट होना पड़ेगा, आपको कुछ गुण होना जरूरी है। अगर आप उस गुण को नहीं रखेंगे तो आप ठेकेदार बनने लायक नहीं है। तो पहला गुण जो ठेकेदार बनने का पहला गुण है वो है ठेकेदार बनने वाले व्यक्ति के अंदर तकनीकी क्षमता होनी चाहिए। ठीक है, अगर आप में तकनीकी क्षमता है, तकनीक का ज्ञान है, तो फिर आप एक अच्छे ठेकेदार के रूप में उभर सकते हैं। दूसरा गुण जो है, ठेकेदार के अंदर संबंधित काम को करने की क्षमता होनी चाहिए। तीसरा जो है, दूसरे की पहचान करने की क्षमता होनी चाहिए कि जो सामने वाला जो व्यक्ति है वो ठग है कि किस प्रकार का है, यानी जो आपने कॉन्ट्रैक्ट लिया है वो कॉन्ट्रैक्ट वो आप सही तरीके से आप उस काम को वो कर सकेगा या फिर नहीं कर सकेगा। क्योंकि contractor भी जो होता है वो बहुत सारे ह्यूमन, क्योंकि जो contractor जो होता है बहुत सारे ह्यूमन रिसोर्स को भी वो हायर करता है और वो उस चीज़ की परख होनी चाहिए कि जिसको, जिसको ह्यूमन रिसोर्स को जो उसने हायर किया है वो उस काम को करने लायक है फिर या फिर नहीं है। चौथा चीज जो है, एक ठेकेदार के अंदर बजट और समय सीमा के मुताबिक काम करने का गुण होना चाहिए। ठीक है, अगर आपके पास बजट है और समय सीमा के मुताबिक आप काम कर सकते हैं तो अभी आप आगे भविष्य में प्रोग्रेस करने से आपको कोई नहीं रोक सकता है। पांचवा जो है, निर्माण और स्वास्थ्य तथा सुरक्षा कानून की पूरी जानकारी आपको होनी चाहिए। छठा जो है आप में गुण होना चाहिए, किसी भी समस्या को सरलता पूर्वक हल करने के लिए रचनात्मक नजरिया आपको होना चाहिए। अगर आप में रचनात्मक नजरिया है, किसी भी समस्या, बहुत सारे एक समस्या सामने आ गया लेकिन आप उस समस्या को दूर कर नहीं सक रहे हैं, तो आपके पास वो ब्रेन होना चाहिए कि अगर कोई आर्थिक समस्या आपके सामने आ गई तो आपको काम भी पूरा करके देना है और उस चीज को मतलब बर्डन नहीं लेके आप उस चीज को सही तरीके से आगे काम करके निकल भी जाना है। तो वो क्षमता होनी चाहिए, आप में वो कैपेसिटी होनी चाहिए कि ये एक ठेकेदार का बहुत बड़ा गुण है। अगर आप बॉदर्ड नहीं होते हैं, जितने भी लोग हैं आपके सामने समक्ष काम कर रहे हैं, आपको पैसा अलॉट नहीं हो रहा है लेकिन फिर भी आपको वो काम करके देना है, तो आप उस समय अपने स्थिति को कैसे बनाए रखते हैं वो ज़्यादा मायने रखता है। अब रही लास्ट और अंतिम सातवां, अब लास्ट सातवां गुण, हर काम को पूरी जिम्मेदारी के साथ निभाने की लगन आप में होनी चाहिए। अगर आप में हर काम को पूरी तरह लगन से आप निभाते हैं तो आप एक अच्छे contractor के रूप में निखर सकते हैं। तो आप ये जान लेते हैं ठेकेदार कितने ग्रेड्स होते हैं। आप ठेकेदार बहुत सारे ग्रेड के होते हैं। ठेकेदार ए ग्रेड का, बी ग्रेड का, सी ग्रेड का, डी ग्रेड का भी ठेकेदार होता है।
दोस्तों ए ग्रेड का ए, दोस्तों ए ग्रेड का जो ठेकेदार का पद होता है वो सबसे ऊंचा पद माना जाता है। इसके बाद बी, सी और डी लेवल जो है ठेकेदार के आते हैं। जो व्यक्ति इस फील्ड में अपने कैरियर की शुरुआत करना चाहते हैं उसे सबसे पहले डी ग्रेड का लाइसेंस दिया जाता है। ठीक है, सबसे पहले आपको डी ग्रेड का लाइसेंस मिलेगा, फिर बी और फिर सी, फिर ए। दोस्तों अब ये जानते हैं कि thekedari ka license आपको कैसे मिलता है। thekedari ka license बनाने के लिए सभी संस्थान, जितने भी प्रकार के संस्थान हैं, अलग अलग नियम कानून बना के रखे हैं, वहाँ सब वहीं आपको डी ग्रेड यानी कि सबसे पहला जो thekedari ka license मिलेगा भी तो आपको डी ग्रेड का ही मिलेगा। वहाँ एक फॉर्म भरना पड़ता है, ठीक है। वहाँ कुछ डॉक्यूमेंट की भी आपको आवश्यकता पड़ती है, जैसे कि आपका पैन कार्ड, ठीक है, टैन कार्ड, ठीक है, अभिप्रमाणी यानी अटेस्टेड कॉपी, अटेस्टेड कॉपी के साथ आपको कोई फोटो आईडी कार्ड, वो आपको प्रमाणित प्रमाणित करके आपको देना पड़ेगा। दोस्तों यहाँ पे आपको बताया कि ठेकेदारी के लाइसेंस के लिए क्या क्या चीज़ें चाहिए, लेकिन अगर आपको ठेकेदारी का लाइसेंस के लिए अप्लाई कैसे किया जाता है उसकी जानकारी चाहिए तो मैं आपको अगले video में इसके बारे में बताऊं, क्योंकि ये video काफ़ी लंबा हो रहा है, इसलिए आज का video बस इतना ही। तब तक के लिए जय भारत, जय हिंद।